हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में वर्ड है P E R C U S S I O N percussion. तो इसका जो है प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, इसे क्या बोलते हैं, इसका हिंदी में क्या मतलब होता है, इसका क्या अर्थ होता है और इसे किस तरीके से सेंटेंसेस में यूज़ किया जाता है, इट मीन्स इसका यूज़ करके सेंटेंस को कैसे फॉर्म किया जाता है। तो इन सभी चीज़ों को आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। वर्ड है P E R C U S S I O N. तो इसका प्रोनाउंसिएशन होता है Percussion. क्या होता है? इसका प्रोनाउंसिएशन होता है Percussion. इसका हिंदी में क्या अर्थ होता है? तो इसका हिंदी में जो है अर्थ होगा टक्कर, टकराव, प्रहार, चोट, मार, आघात, वाद्य यंत्र। तो इसका जो यूज है, यानी कि हिंदी में जब हम इसे प्रयोग में लाते हैं तो कई अर्थ में इसका यूज किया जाता है। इट मीन्स इसके ये सभी जो है हिंदी में अर्थ हैं। तो अब देखते हैं कि इसे किस तरीके से सेंटेंसेस में यूज किया जाता है। Use percussion in a sentence. The explosion created a percussion that broke the windows. तो यहाँ पर जो है Percussion का यूज किया गया है एज एन ऑब्जेक्ट, कि विस्फोट ने एक टक्कर पैदा की, अ Percussion यानी कि एक टकराव पैदा किया जिससे खिड़कियां टूट गईं। नेक्स्ट है he plays percussion for the band. अब यहाँ पर जो है Percussion का क्या मीनिंग है, वाद्य यंत्र से, कि वह बैंड के लिए तबला बजाता है। इट मीन्स यहाँ पर Percussion बजाता है यानी कि तबला बजाता है, इट्स अ वाद्य यंत्र, ये एक इंस्ट्रूमेंट है। तो यहाँ पर जो है इसका यूज किया गया है एज एन इंस्ट्रूमेंट। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि Percussion का सेंटेंस में किस तरीके से सेंटेंस को फॉर्म करने के लिए यूज किया जाता है। तो ऐसे ही और नए वर्ड्स को सीखने के लिए, उन्हें जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही और नए वर्ड्स के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.